हेलो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे और आपकी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छे से चल रही होगी। मैं आज एक सीरीज़ स्टार्ट करने वाला हूँ जिसको मैं जिसको मैंने नाम दिया ज़ीरो से हीरो सीरीज़। उसके अंतर्गत मैं आपको ज़ीरो लेवल से स्टार्ट करूँगा किसी भी टॉपिक को कंप्यूटर के, और मैं आपको उसका मैक्सिमम जो भी लेवल पूछा जाता है एग्जामिनेशंस के अंदर उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपकी प्रैक्टिस कराऊंगा। तो पहले मैं आपको MCQs के थ्रू पढ़ाऊंगा और फिर उसमें से अगर कुछ क्वेरीज होंगी तो मैं उसके थ्योरी पार्ट अलग से बना दूंगा। तो now I am starting with the operating system. Operating system एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है जो कंप्यूटर की सारी परीक्षाओं में पूछा जाता है एंड जो बैंकिंग एग्जाम्स होती है उसका बहुत फेवरेट होता है। और आपको याद होना चाहिए कि RVUNL की जितनी भी एग्ज़ाम्स होती हैं तो उसमें जितना भी कंप्यूटर का पार्ट होता है, वैसे इसके एग्ज़ाम्स को कंडक्ट कराता है IBPS। तो IBPS बहुत सारे क्वेश्चंस पूछता है Operating System से, ठीक है। और ये आपका कंप्यूटर वैकेंसी के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो टीचर्स के आने वाली है। तो इस इस पार्ट को आप लास्ट तक देखिएगा, मैं इसमें बहुत सी चीज़ें बताऊंगा कि आपको इस पार्ट को किस तरह फटाफट कवर कर सकते हैं और कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर क्या क्या पूछा जाता है। सो लेट्स स्टार्ट. मैं पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करता हूँ। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे पहला क्वेश्चन, यहाँ पे देखो दोनों में लिखे हुए हैं, हिंदी और इंग्लिश बाइलिंगुअल है, तो आप जिस भी लैंग्वेज में कंफर्टेबल हो आप वहाँ से स्टार्ट कर देना इसको पढ़ना। मैं इंग्लिश में पढ़ूंगा। Which one of the following statements are true in context of symbolic links. मैंने आपको पहले भी एक चीज़ बताई थी और अब भी यही रिपीट कर रहा हूँ। जितनी भी एग्ज़ाम्स होती हैं, राजस्थान की हो या सेंट्रल की हो, उनका फोकस होता है ज़्यादा से ज़्यादा टर्म्स, यानी आपको शब्दों का पता होना चाहिए। किसी भी टॉपिक के अंदर आप कितने शब्द कवर कर सकते हैं, उसका जो टेक्निकल भाषा होती है, जैसे Operating System के अंदर बहुत सी टेक्निकल भाषाएं होती है, टेक्निकल शब्दों का प्रयोग किया जाता है, जैसे सेमाफोर हो गया या आपके हो गया जो राउंड रोबिन स्कीम्स होती है उसके अंदर, जैसे राउंड रॉबिन स्कीम्स हो गई, ये बहुत सारी टर्म्स है, ठीक है। यहाँ पे ये सिंबॉलिक सिंबॉलिक लिंक्स हो गए, तो ये शब्दों का आपको पता होना चाहिए, अदरवाइज आप क्वेश्चन सही नहीं कर सकते। तो मैं इन्हीं की टर्म्स के ऊपर ये वीडियो बना रहा हूँ और जो जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इन की टर्म्स से रिलेटेड मैं ट्वेंटी क्वेश्चंस कराऊंगा, आपको बहुत सी चीज़ें इसमें जानने को मिलेगी। तो आप लास्ट तक इसको देखना, आपके बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहने वाला है आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए। ओके, तो इसमें मैं अब देखो आप इस स्टेटमेंट को ढंग से पढ़ना, देखिए मैं आपको ये भी सिखाऊंगा कि इसमें स्टेटमेंट्स कैसे गलत कर सकते हैं। तो आप पहला पढ़ो, can be made to a directory, इसमें ए एक डायरेक्टरी से किया जा सकता है। देखो सिंबॉलिक लिंक, अब लिंक से क्या मतलब है, जोड़ना किसी चीज़ से, जोड़ना है जोड़ना, ठीक है। तो हम पहला वाला ऑप्शन तो वैसे ही गलत कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी चीज़ अगर सिस्टम के अंदर आ रही है ना, तो किसी एक डायरेक्टरी के लिए, एक फोल्डर के लिए तो नहीं आएगी, इतना तो हमें ध्यान रखना है। तो अगर थोड़ा सा भी हम लॉजिकल दिमाग लगाएंगे तो हमें पता चल जाएगा कि यार किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्टरी के लिए कोई चीज़ आ रही है किसी सिस्टम के अंदर, तो ये तो लॉजिकल नहीं है। सो अगर हम लॉजिक से जाएँ तो पहला ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता, तो ए तो नहीं हो सकता, ठीक है।
ठीक है, अब बी पे आते हैं। The file can be accessed through the symbolic link even after the original file has been deleted. ये बिल्कुल सही, ये स्टेटमेंट सही है, मैं बताता हूँ क्यों। थर्ड, थर्ड स्टेटमेंट पे आता है the creation of each symbolic link causes the link count to be incremented. नहीं, ये सही नहीं है, और डी वाला वैसे ही सही नहीं है। देखो मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ सिंबॉलिक लिंक क्या होता है। मैंने इसके नोट्स बना रखे हैं तो मैं आपको सीधा नोट्स पे ले चलता हूँ। देखो ये मेरे Operating System के नोट्स हैं, मैं इसको मेरे telegram channel पे शेयर कर दूंगा, आप मेरे telegram channel को ज्वाइन कर लेना। मैंने, मैं इसका डिस्क्रिप्शन, अ, चैनल का मैं अपने, अ, वीडियो के अंत में दे दूंगा आपको, और वीडियो के नीचे भी मैं टैग कर दूंगा, तो आप उसको वहाँ से आप मेरे टेल-, telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। और आप प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखना, ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहने वाली है। अ, ये पार्ट वन बना रहा हूँ मैं, इसमें ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे। इसी तरह के मैं कम से कम आपको Operating System के तीन सौ से चार सौ प्रश्न करवाऊंगा। कैसा रेस्पॉन्स रहता है आपका उस हिसाब से, अगर रेस्पॉन्स ज़्यादा अच्छा नहीं रहा तो मैं फिर ये सीरीज़ कंटिन्यू नहीं कर पाऊंगा, अगर रेस्पॉन्स अच्छा रहता है तो मैं इसको कंटिन्यू करूँगा। ठीक है, अब हम स्टार्ट करते हैं सिंबॉलिक लिंक के बारे में जो उन्होंने स्टेटमेंट दे रखा है। इन कंप्यूटिंग सिंबॉलिक लिंक, और इसको देखो सिम लिंक भी बोलते हैं। देखो क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं परीक्षा में, परीक्षा में पूछ सकता है आपसे कि सिंबॉलिक लिंक, ठीक है, पहला तो सिंबॉलिक लिंक क्या होता है, उसके दूसरे नाम क्या क्या है, सिम लिंक और सॉफ्ट लिंक। सिंबॉलिक लिंक को सॉफ्ट लिंक भी बोलते हैं। ठीक है, अब ये काम क्या आता है, मेरे पास सपोज दो फाइल है, फाइल ए और फाइल बी। मुझे फाइल बी तक पहुंचना है फाइल ए की सहायता से, तो मैं सिंबॉलिक लिंक का यूज़ करूंगा। सिंबॉलिक लिंक में क्या होता है, फाइल ए के अंदर एक टेक्स्ट स्ट्रिंग बन जाती है। ठीक है, टेक्स्ट की स्ट्रिंग बनेगी, उसके अंदर पाथ रखेगा टारगेट का, जिस भी फाइल तक मुझे पहुंचना है। ठीक है, उसको टारगेट फाइल बोलते हैं। यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, जिस भी फाइल, द अदर फाइल जहाँ तक हमें पहुंचना है उसको टारगेट फाइल बोलते हैं। ठीक है, तो सिंबॉलिक लिंक की सहायता से मैं एक फाइल से दूसरी फाइल तक पहुंच सकता हूं। तो हमारा प्रश्न था, अगर मैं जहां तक पहुंचना चाहता हूं, सपोज बी फाइल को मैं डिलीट कर देता हूं, तो क्या ए फाइल का जो लिंक है मेरा वो भी ख़त्म हो जाएगा? तो इसका आंसर नहीं। अगर आप बी फाइल को डिलीट कर देते हो तो वो, आ, वो जो सिंबॉलिक लिंक होगा ना, उसको हम ब्रोकन बोलते हैं या ऑर्फेंड बोलते हैं, डेड बोलते हैं, डैंगलिंग बोलते हैं। देखो चार शब्द मैंने और बता दिए, जितने ज़्यादा शब्द आप याद रखोगे उतना ही ज़्यादा इस एग्जाम में आपको फ़ायदा होने वाला है। किसी भी एग्जाम में Operating System में ऐसे ही क्वेश्चन पूछते हैं, अब वो पूछ लेंगे कि आप बताइए ब्रोकन शब्द, ऑर्फेंड शब्द, डेड शब्द और डैंगलिंग शब्द ये किससे संबंधित है, तो वहाँ पे ऑप्शन दे देंगे सिंबॉलिक लिंक या और तीन ऑप्शन अदर दे देंगे, तो आपको पता होना चाहिए सिंबॉलिक लिंक से संबंधित है चारों शब्द। तो जो अगर किसी कोई टारगेट डिलीट हो जाए, मान लो ए फाइल है, ए से बी पे पहुंचना है और बी ही डिलीट हो गई, तो ए से बी पे जो पहुंचने का पाथ डल रखा था उसके अंदर, ए फाइल के अंदर, तो उसको, उसको अब हम बोलेंगे ब्रोकन, ऑर्फेन, डेड और डैंगलिंग। ठीक है, तो उस, उस फाइल को हम ये बोलेंगे, उस लिंक को। तो ये आप याद रखना। तो ये पहले प्रश्न का आंसर हो चुका है कंप्लीट।
अब हम चलते हैं हमारे सेकंड प्रश्न की तरफ। ये इसका एक्सप्लेनेशन है, मैं आप, मैंने आपको इंग्लिश में बता दिया, आप हिंदी में इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हिंदी में देख लेना आप इसका, मुझे हिंदी का इतना आइडिया नहीं रहता, पर मुझे इंग्लिश में ठीक ठाक समझ में आता है तो मैं इंग्लिश में बताऊंगा आपको। ठीक है, अब हम आते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन पे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सी परीक्षाओं में पूछा जा चुका है अभी तक। The functions of the Unix system calls are to. मैं आपको हाईलाइट करके दिखा देता हूँ मैं कौन से क्वेश्चन पे चल रहा हूँ ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, तो मैं इस सेकंड क्वेश्चन पे चल रहा हूँ अभी। ठीक है, यूनिक्स सिस्टम कॉल का कार्य निम्न है। तो भाई यूनिक्स सिस्टम कॉल क्या होती है, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए सिस्टम कॉल क्या होती है और सिस्टम कॉल काम क्या आती है। सिस्टम कॉल ऐसी कॉल होती है जो कर्नल से जोड़ती है शेल को। अब आपको दो नई चीज़ें पता चली, शेल और कर्नल। तो मैं इसका डायग्राम बता देता हूँ, यूनिक्स सिस्टम का डायग्राम कैसा होता है, उससे आपको आइडिया लग जाएगा। ठीक है, तो मैं आपको डायग्राम से बताता हूँ। यहाँ पे आप जाएंगे, यूनिक्स आर्किटेक्चर डाल दीजिए। ठीक है, तो देखो ये यूनिक्स का आर्किटेक्चर होता है, आपको दिख रहा होगा। सबसे पहले तो होता है इसमें हार्डवेयर होता है, ठीक है, फिर होता है कर्नल, फिर होता है शेल और फिर होता है एप्लीकेशन प्रोग्राम। ठीक है, तो ये चार, इसके चार लेवल होते हैं, पहले हार्डवेयर लेवल, फिर कर्नल लेवल, फिर आपका शेल लेवल, जिसको सिस्टम कॉल लेवल भी बोलते हैं, सिस्टम कॉल इंटरफेस इसी को बोलते हैं। ठीक है, सिस्टम कॉल इंटरफेस इसी को बोलते हैं। ये थर्ड वाला जो दिख रहा है आपको सिस्टम कॉल इंटरफेस, और चौथा एप्लीकेशन प्रोग्राम। तो ये तो हो गया हमारा यूनिक्स का आर्किटेक्चर। अब हम अपने प्रश्न पे आते हैं। प्रश्न हमारा ये पूछ रहा है कि यूनिक्स सिस्टम कॉल का कार्य क्या है। तो यूनिक्स सिस्टम कॉल का कार्य ये होता है कि जो रिक्वेस्ट होती है Operating System द्वारा जो रिक्वेस्ट करी जाती है, ठीक है, तो कर्नल तक पहुंचाने के लिए, तो ये होता है, इसका सही आंसर हो जाएगा A, request for service offered by operating system. ठीक है, तो देखो इसमें पहले एक और चीज़ पूछी जाती है एग्जाम में कि कर्नल और Operating System में क्या अंतर होता है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो मैंने इसके लिए अलग से नोट्स बना रखे हैं कि कर्नल क्या होता है, Operating System क्या होता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं difference between difference between kernel and operating system. तो Operating System क्या होता है, ये सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, और कर्नल क्या होता है, कर्नल भी एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, लेकिन ये Operating System का एक भाग होता है, मतलब Operating System बड़ा होता है, कर्नल इसका एक भाग होता है Operating System का। दूसरा अंतर आप देख लेना कि जो Operating System होता है वो इंटरफेस प्रोवाइड करता है किस किस के बीच में, यूज़र और हार्डवेयर के बीच में। यूज़र और हार्डवेयर के बीच में Operating System प्रोवाइड करता है इंटरफेस। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार एग्जाम में पूछते हैं कि इंटरफेस किसका किसके बीच में होता है। ऐसे आपको ऑप्शन दे देंगे कि यूज़र और हार्डवेयर के बीच में कौन इंटरफेस प्रोवाइड करता है, तो वहाँ पे ऑप्शंस में Operating System भी दे देंगे, कर्नल भी दे देंगे, शेल भी दे देंगे, तो अब वहाँ आपको कंफ्यूजन ना हो, इसलिए ये सब चीज़ें आप पहले से पढ़ के जाना अच्छे से कि किसका क्या रोल होता है। तो कर्नल क्या करता है, इंटरफेस प्रोवाइड करता है between application and hardware. So this is the role of kernel. नीचे अपन चलते हैं। प्रोटेक्शन और सिक्योरिटी Operating System प्रोवाइड करता है। कर्नल का मेन काम होता है जो हमारे इंटरनल सिस्टम होता है ना, जैसे मेमोरी हो गई, डिस्क मैनेजमेंट हो गया, प्रोसेस मैनेजमेंट हो गया, टास्क मैनेजमेंट हो गया, जो इंटरनल प्रोसेसेस होते हैं उनको मैनेज करने का काम करता है कर्नल, ठीक है। Operating System, जैसे आप कंप्यूटर स्टार्ट करोगे तो सबसे पहले कौन रन होता है, Operating System. और Operating System के अंदर भी सबसे पहले कौन सा पार्ट रन होता है, वो कर्नल रन होता है, ये आप याद रखना, ठीक है। टाइप ऑफ Operating System, यार Operating System मल्टी प्रोसेसर भी होता है, रियल टाइम डिस्ट्रीब्यूटेड सब तरह के होते हैं। कर्नल दो प्रकार के होते हैं, मोनोलिथिक और माइक्रो, ठीक है, ये याद रख लेना। ये पहला प्रोग्राम होता है जब हम सिस्टम रन करते हैं तो लोड होता है, और अगर Operating System लोड हो रहा है तो Operating System के अंदर भी कौन सा सबसे पहला प्रोग्राम लोड होगा, वो कर्नल होता है। तो ये मैंने आपको इसका डिफरेंसेस और अंतर बता दिया कर्नल और Operating System में। तो ये दो क्वेश्चंस हो गए, और दो क्वेश्चंस के माध्यम से मैंने आपको कम से कम दस क्वेश्चन एक्स्ट्रा करवा दिए। तो मैं इस तरह इसको कवर करता रहूँगा पूरी सीरीज़ को, इसमें आपको मैक्सिमम कवरेज दूंगा, मैक्सिमम टर्म्स के बारे में बताऊंगा। इस सीरीज़ से आपको बहुत फ़ायदा होगा, इसको अंत तक देखना अगर आपको पूरा इसका फ़ायदा लेना है तो, ठीक है। तो अब देखो थर्ड क्वेश्चन है, मैं आपको इसको हाईलाइट कर देता हूँ। डोस, जो डॉस कमांड होती है हमारी, उसको the DOS command to retrieve list of a file is, ठीक है। मुझे किसी फाइल फाइल को रिट्रीव करना है, पूरी लिस्ट निकालनी है, तो उसकी डॉस कमांड क्या होगी, तो मैं आपको रन करके दिखाता हूँ। इसका सही उत्तर है डी, डी I R command होती है। मैं आपको रन करके दिखा देता हूँ इसको। ये देखो मैंने कमांड प्रॉम्प्ट खोल रखा है, डॉस Operating System है ये, ठीक है। ये एम एस, ये माइक्रोसॉफ्ट माइक्रोसॉफ्ट का प्रोडक्ट होता है, डी ओ एस, इसको डिस्क Operating System बोलते हैं, सॉरी, ये माइक्रोसॉफ्ट का प्रोडक्ट होता है। तो मैं यहाँ पे जैसे डी I R type करूँगा और जैसे एंटर करूँगा, ये आप दिख रहा है ना, डी I R type करके एंटर कर रहा हूँ, तो ये देखो सारी लिस्ट आ गई, जितने भी फाइल्स और डायरेक्टरीज है उनकी सारों की लिस्ट आ जाएगी। इस कंप्यूटर में कितनी फाइल्स और डायरेक्टरीज है। सी के अंदर मैंने सी डाला है ना, ये देखो ये सी है, मेरी डायरेक्टरी सी है, तो सी डायरेक्टरी के अंदर जितने भी फाइल्स और जितने भी आपके जो डायरेक्टरीज हैं, जैसे 111 डायरेक्टरी और देखो मैं आपको हाईलाइट करके दिखाता हूँ, ये ये जो दिख रहा है ना आपको कि सैंतीस सौ छब्बीस फाइल्स हैं और 111 डायरेक्टरी मेरे सी फोल्डर में इस वक्त। तो इससे डी I R command से हम लिस्टिंग कर सकते हैं जितने भी फाइल्स हैं उनकी। तो मैंने आपको प्रैक्टिकल करके भी दिखा दिया कि इसको कैसे यूज़ करते हैं, ठीक है। तो थर्ड वाला ऑप्शन में आ जाएगा डी I R command. नीचे हम चलते हैं फोर्थ में, मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ।
Which of the following is not a Unix based, ठीक है, तो इनमें से कौन सा Operating System यूनिक्स बेस्ड नहीं है? तो इसमें से सीधा सीधा उत्तर है, मैंने अभी अभी आपको बताया कि जो एम एस डॉस होता है ना, वो माइक्रोसॉफ्ट वालों ने बनाया, विंडोज़ बेस्ड है, ये यूनिक्स बेस्ड नहीं है, ये विंडोज़ Operating System के साथ चलता है। जो मैक ओ एस होता है, जो एप्पल एप्पल वाले यूज़ करते हैं, वो भी यूनिक्स बेस्ड है, फेडोरा भी यूनिक्स बेस्ड है, और एंड्रॉयड जो हम फ़ोन के अंदर यूज़ करते हैं ना, वो भी यूनिक्स बेस्ड आर्किटेक्चर होता है। ये बहुत कम लोगों को पता होता है, लेकिन एंड्रॉयड भी यूनिक्स बेस्ड आर्किटेक्चर है, इसलिए आप इसको ध्यान रखना। केवल और केवल हमारा जो एम एस डॉस है वो विंडोज़ माइक्रोसॉफ्ट का प्रोडक्ट है, तो ये विंडोज़ के साथ आता है, विंडोज़ Operating System के साथ कनेक्टेड आता है, ठीक है। अब हम इस फिफ्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। पेरोल सिस्टम किसका उदाहरण होता है? तो पेरोल सिस्टम उदाहरण होता है बैच प्रोसेसिंग का, ये बैच प्रोसेसिंग का उदाहरण होता है। अब आप पूछोगे बैच प्रोसेसिंग क्या होती है, तो देखो पहले सबसे पहले तो पेरोल का मतलब समझो। पेरोल मतलब यार जैसे मान लो एक कंपनी के अंदर एक कंपनी के अंदर सौ एम्प्लॉयज़ है, ठीक है, और महीने की तीस तारीख को सबकी सैलरी आनी है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे सिस्टम में क्या करेंगे, उन सौ के सौ की सारे डेटा की एंट्री करके एक सौ ट्रांजेक्शन बना देंगे और सौ ट्रांजेक्शन को एक साथ पास कर देंगे कि सबको सपोज पाँच बजे सबको सैलरी का मैसेज जाना है, पाँच पी एम पे सबको मैसेज जाने की सैलरी आ गई तीस तारीख को, ठीक है। तो वो किसके थ्रू होगा, वो बैच प्रोसेसिंग के थ्रू होगा। सबको एक साथ ट्रांजेक्शन, सारी ट्रांजेक्शन एक साथ एग्जीक्यूट करनी है एक ही बैच के अंदर, ताकि सबको एक ही समय पे सैलरी का मैसेज चला जाए। तो ये हम किसके थ्रू करते हैं, बैच प्रोसेसिंग के थ्रू करते हैं, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं हमारे सिक्स प्रश्न, छठे प्रश्न की तरफ। देखो छठा प्रश्न है लाइनक्स ओपन सोर्स में, इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। छठा प्रश्न लाइनक्स ओपन सोर्स है, ठीक है। अब लाइनक्स ओपन सोर्स क्या है एक, तो भाई लाइनक्स एक Operating System है, हमें पता है। और इसको किसने बनाया था, तो उसका नाम था Linus Torvald, Linus Linus Torvald नाम था उसका, लाइनस, ठीक है। तो इसने लाइनक्स को बनाया था, लाइनस टोरवाल्ड, पढ़ लेना इसके बारे में। और ये बत्तीस बिट पे काम करता है, ये भी याद रखना आप, थर्टी टू बिट पे काम करता है ये Operating System. और ओपन सोर्स Operating System का मतलब है कि अगर आप एक स्टैंडर्ड फॉलो करके कुछ भी इसके अंदर ऐड करना चाहिए, सपोज मैंने एक कोड बना दिया, मैं एक प्रोग्रामर हूँ और मैंने कोड लिख दिया, तो उस कोड को मुझे ऐड करना है लाइनक्स Operating System में, तो मैं उसको ऐड कर सकता हूँ, बशर्ते अगर मैं उनका स्टैंडर्ड जो वो फॉलो करते हैं उसको फॉलो करूँ तो मेरा कोड भी इसके अंदर ऐड हो सकता है।
इसलिए लाइनक्स इतना ज़्यादा फेमस हुआ क्योंकि इसके अंदर दुनिया भर के यूज़र्स ने अपना इनपुट दिया, अपनी दिमाग लगाया और उसको बहुत अच्छा बनाया। इसलिए लाइनक्स के अंदर एंटीवायरस की ज़रूरत नहीं पड़ती आज भी। लिनक्स में कभी कोई वायरस नहीं आता। विंडोज़ में जैसे वायरस आ जाते हैं ना हमारे, वैसे लिनक्स में नहीं आते। लिनक्स में एंटीवायरस डालने की ज़रूरत पड़ती नहीं है। तो ये बात ध्यान रखना, लिनक्स एक और लिनक्स पे, लिनक्स के बेस पे फिर हमारे अदर ऑपरेटिंग सिस्टम बन गए। जैसे आपको पता है एंड्रॉयड होता है, वो यूनिक्स से लिनक्स बना, लिनक्स से फिर एंड्रॉयड ने जित फीचर्स उठा लिए सारे, ठीक है। तो इन सब चीज़ों का आप ध्यान रखना। अब हम आते हैं अपने सातवें प्रश्न की तरफ। Which command is use to display the characteristics of a process. तो भाई वो पी, वो है पी एस कमांड होती है, ठीक है। ये याद रख लेना, आपको ये रटना पड़ेगा। ये क्या है, लिनक्स के क्वेश्चन है। लिनक्स के अंदर जब आप लिनक्स ओपन करोगे ना, तो उसके अंदर एक जैसे हमारा कमांड प्रॉम्प्ट खुलता है ना, वैसे वहाँ पे एक टर्मिनल खुलता है। तो टर्मिनल पे हमें ये सब कमांड चला के देखनी होती है, तो हम प्रैक्टिकली वहाँ पे देख सकते हैं। लेकिन बहुत से कम लोग लिनक्स यूज़ करते हैं, तो आप इसको रट लेना, आप प्रैक्टिकल करोगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो आप रट लेना कि कमांड की जितने भी कमांड्स हैं उसकी कैरेक्ट प्रोसेस की कैरेक्टरिस्टिक्स बताने के लिए पीएस कमांड का यूज़ करते हैं, ठीक है। पीआईडी का फुल फॉर्म याद रखना, पीआईडी बहुत ज़्यादा पूछते हैं। पीआईडी का मतलब होता है प्रोसेस आइडेंटिफिकेशन नंबर, ठीक है। प्रोसेस आइडेंटिफिकेशन नंबर याद रख लेना, इसको नोट कर लेना कहीं पे। अब हम आगे चलते हैं एट्थ क्वेश्चन पे। तो एट्थ क्वेश्चन है, which command is use to terminate a process. तो भाई किसी को टर्मिनेट करना है तो एक ही कमांड चलती है, उसका नाम है किल। याद रख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किसी भी कमांड को मुझे टर्मिनेट, किसी भी कमांड को टर्मिनेट करना है मुझे लिनक्स के अंदर, यूनिक्स के अंदर, दोनों के अंदर, तो मैं किल, किल कमांड का यूज़ करता हूँ, ठीक है, प्रोसेस को टर्मिनेट करने के लिए। नाइन्थ क्वेश्चन पे आ जाते हैं। Which command is use to terminate all the processes in your system except the login shell. Login shell को छोड़कर अगर मुझे मेरे सिस्टम की सारी कमांड्स को जो है डिलीट करना है, ठीक है, टर्मिनेट करना है, समाप्त करना है, तो मैं कौन सी कौन सी कमांड यूज़ करूँगा? तो उसके लिए कमांड होती है किल ज़ीरो। किल ज़ीरो आपके सिस्टम की सारी प्रोसेसेस को डिलीट कर देती है, टर्मिनेट कर देती है, रोक देती है उसी वक्त। तो ये किल ज़ीरो यूज़ करेंगे। इसको रट लेना, ये इसको हम क्या अभी प्रैक्टिकली दिखा नहीं सकता क्योंकि मैं अभी लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम चला नहीं रहा हूँ, ये मेरा विंडोज़ पे वर्क कर रहा हूँ, तो यहाँ पे ये सब कमांड्स रन नहीं होंगी, ठीक है। अब इलेवेंथ क्वेश्चन पे हम आते हैं। Which of the following command addresses all users who currently hooked on. तो भाई ये वॉल कमांड होती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको आप मार्क कर लो, ये परीक्षा में आने का बहुत ज़्यादा चांस है, ठीक है। ये यूनिक्स के अंदर कमांड होती है वॉल कमांड, ठीक है। तो उससे हम क्या करते हैं, जो भी जितने भी देखो एक ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर जैसे मान लो अगर हम दस लोग हैं, ठीक है, तो हम दस लोग एक सिस्टम से जुड़ के काम कर सकते हैं, इसको बोलते हैं multi user system. Multi user system वो होता है जिसमें सीपीयू एक हो जाए, मतलब एक सीपीयू हो जाए और दस आपको स्क्रीन दे दे, तो दस के दस लोग उस एक सीपीयू से काम कर सकते हैं। ये मल्टी यूजर सिस्टम होते हैं। ऑब्वियसली उस सीपीयू की जो क्षमता होती है बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। तो मल्टी यूजर सिस्टम भी बनते हैं। तो मल्टी यूजर सिस्टम एक तो यूनिक्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा काम में लिए जाते हैं। तो ये कमांड बहुत इंपॉर्टेंट है, वॉल कमांड, जिससे आप सभी उपयोगकर्ता से डायरेक्ट संबोधन दे सकते हैं, उनका एड्रेस कर सकते हैं, उनसे किसी भी चीज़ के बारे में बातचीत कर सकते हैं, ठीक है। तो वॉल कमांड इसके लिए यूज़ करते हैं। अब हम चलते हैं ट्वेल्थ क्वेश्चन पे। Which of the following commands is use to update access and modification. इसको जूम कर देता हूँ। फाइल के एक्सेस और संशोधन समय को अपडेट करने के लिए किस कमांड का यूज़ किया जाता है? तो भाई उसका नाम है टच कमांड का। देखो देखो टच कमांड क्या काम आती है। टच कमांड से ना आप खाली फाइलें बना सकते हैं, ठीक है। ये डॉस के अंदर भी काम आती है, ये कमांड डॉस के अंदर आप चला सकते हैं, ठीक है। तो टच, और मैं किसी का भी नाम लिख दूंगा, टच सपोज केशव, तो केशव नाम की एक फाइल बन जाएगी, लेकिन वो खाली होगी। कैट कमांड, देखो कैट भी इसका आंसर हो सकता था, लेकिन कैट क्यों नहीं हुआ? क्योंकि कैट कमांड हम यूज़ करते हैं जब हमें फाइल के अंदर डेटा भी चाहिए। तो फाइल विद डेटा हम क्रिएट करते हैं कैट कमांड से, टच से हम खाली फाइलें बनाते हैं, तो इसका आंसर इसलिए टच हो जाएगा, ठीक है। और ये जैसे हम खाली फाइल बनाएंगे तो इस समय जो आपको बोलते हैं ना टाइम को मॉडिफाई भी कर देता है, तो उसका टाइमिंग होती है उसको भी मॉडिफाई कर देता है, इसलिए टच यहाँ पे सही उत्तर होगा। Which of the following is not, which of the following is not a multi programming operating system, ठीक है। तो कौन सा पे मल्टी प्रोग्रामिंग Operating System नहीं है, तो इसका सही से इसका सीधा उत्तर हो जाएगा नेटवर्क Operating System. ये मल्टी प्रोग्रामिंग नहीं होता। टाइम शेयरिंग तो होगा ही होगा, मल्टी यूजर तो होगा ही होगा, मल्टीटास्किंग होगा। ये इसलिए नहीं होता क्योंकि इसका हम यूज़ कहाँ करते हैं, एक तो पर्सनल कंप्यूटर्स पे, वर्क स्टेशन पे, इन जगह यूज़ करते हैं। तो इसका मल्टी प्रोग्रामिंग होना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। मल्टी प्रोग्रामिंग के लिए नेटवर्क Operating System डिज़ाइन नहीं किए जाते, इसलिए इसका उत्तर हो जाएगा डी। अब फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, इसका आप आंसर दीजिएगा। Which of the following is the feature of distributed operating system. देखो ये बहुत ही बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, अगर आप इसका सही उत्तर दे पाए ना तो समझ लेना कि आपकी अच्छी तैयारी चल रही है। तो फोर्टीन में आप बताइए सही उत्तर इसका, दो मिनट पाँच सेकंड सोचिए और बताइए, मैं थोड़ी देर पॉज कर देता हूँ। देखो इसका ऑप्शन ए देखो, रियल टाइम।
दूसरा है सिंगल टास्किंग, तीसरा है ट्रांसपेरेंसी और fourth is all of these. तो इसमें ज़्यादातर बच्चे क्या लगाएंगे, ऑल ऑफ these, और वो यही गलती कर देंगे। पहली चीज़ तो है ना, अगर आप खुद सोचो, अगर मेरा Operating System डिस्ट्रीब्यूटेड है तो क्या वो कभी सिंगल टास्किंग हो सकता है? कभी हो ही नहीं सकता यार। डिस्ट्रीब्यूटेड मतलब एक से ज़्यादा लोग एक समय में यूज़ कर रहे हैं, तो क्या सिंगल टास्किंग होगा? नहीं, मल्टी टास्किंग होगा, क्योंकि एक से ज़्यादा लोग एक समय में यूज़ कर रहे हैं। तो ये ऑप्शन तो गलत हो गया, और जैसे ही बी ऑप्शन गलत हुआ ना, तो आपका क्या ये भी गलत हो जाएगा और ये भी गलत हो जाएगा, तो आपका उत्तर केवल सी आ जाएगा, ट्रांसपेरेंसी। देखो ये क्यों गलत है, रियल टाइम है ना। कुछ लोग अब ये बोल सकते हैं यार डिस्ट्रीब्यूटेड Operating System तो रियल टाइम को भी सपोर्ट करते हैं, करते हैं लेकिन हर जगह नहीं करते, बहुत कम जगह वो रियल टाइम वेबसाइट्स वगैरह को सपोर्ट करते हैं डिस्ट्रीब्यूटेड Operating System. तो यहाँ पे पूरी तरह ये आंसर सही नहीं है, ठीक है। पूरी तरह जो आंसर सही है ना वो ट्रांसपेरेंसी है। ट्रांसपेरेंसी वो उनका एक फीचर होता है, ठीक है। तो आप, मैं इसको, इसका आपको एक्सप्लेनेशन भी दिखा देता हूँ कि ट्रांसपेरेंसी तो उनका फीचर होता है कि इसके फीचर्स क्या क्या होते हैं। देखो जो डिस्ट्रीब्यूटेड Operating System होता है ना, उसके ये, ये फीचर्स है, उसकी विशेषताएं हैं। एक तो संसाधन का बंटवारा आराम से होता है, ओपननेस होती है, कनेक्ट, कंकरेंसी होती है, उनके अंदर स्केलेबिलिटी होती है, ट्रांसपेरेंसी होती है, फॉल्ट टॉलरेंस होता है कि यार अगर कुछ मान लो एक, एक बंदे ने कुछ गलत, कहीं कुछ गलत कमिट कर दिया या कुछ उन्होंने गलत डेटा चढ़ा दिया, तो उस, उस स्थिति में दूसरे का नुकसान ना हो, उस, उसको भी ये मैनेज कर सकता है, ठीक है। तो उसको फॉल्ट टॉलरेंस बोलते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें डिस्ट्रीब्यूटेड Operating System की विशेषताएं। कर्नल है, कर्नल का और मैंने आपको Operating System का तो बता ही दिया, तो वहाँ पे आपने देख ही लिया था कि कर्नल क्या होता है, Operating System का एक हिस्सा होता है। मैंने आपको वहाँ पे कंपैरिजन बता दिया था पहले फाइल के अंदर, ठीक है, मेरे नोट्स के अंदर। तो वहाँ से ये क्वेश्चन आपका आराम से हो जाएगा। टीएलबी क्या है भाई? टीएलबी बताओ आप, टीएलबी किसी ने सुना है कभी? ये बहुत ही, ये सब याद रखना, ये जितने भी एक्रोनिम आते हैं ना, संक्षिप्त नाम, ये पूछे पूछे जाते हैं। टीएलबी पूछ लेगा, अब ये पूछ लेगा टीएलबी किससे संबंधित है, तो टीएलबी भाई कैशे से संबंधित होता है, ठीक है। कैशे मेमोरी जानते हो ना आप, उससे संबंधित होता है टीएलबी। तो मैं आपको ऑप्शन दे देता हूँ जिससे आपको थोड़ा ज़्यादा क्लियर हो जाए। ले बताइए, अब बताइए इसका उत्तर। तो टीएलबी किसका संक्षिप्त नाम है? पहला ऑप्शन है translation looking buffer, translation look aside buffer, translation left buffer, translation look block. देखो ये तो हो, सी और डी तो गलत हो गए, सी और डी तो कुछ होते नहीं है। आप फंसोगे यहाँ पे ए और बी में, ठीक है। सी और डी तो वैसे थोड़ा गलत दिख रहा है, तो आपको वैसे ही समझ में आ जाएंगे कि ये ऑप्शन नहीं होंगे। ए और बी में से कंफ्यूजन होगी, तो इसका सही उत्तर है लुक असाइड बफर, ठीक है। और ये कैशे के अंदर काम आता है, मैं आपको इसका डिस्क्रिप्शन भी बता देता हूँ।
और कैशे मेमोरी वगैरह, कैशे मेमोरी से बहुत क्वेश्चन बने। पिछली बार कैशे मेमोरी का प्रश्न आया था और वो बहुत ही टफ आया था, तो आप याद रखना कैशे मेमोरी का थोड़ा सा अच्छे से प्रिपरेशन करके जाना। मैं आपको अभी नोट्स में बता दूंगा कि कैशे मेमोरी क्या होती है और कैशे मेमोरी कितने तरह की होती है। पिछली बार क्वेश्चन आया था कि L one, L two, L three cache memory से संबंध क्या होता है, ये क्वेश्चन था। तो आपको तीनों का पता होना चाहिए कि एल वन, एल टू और एल थ्री कैशे मेमोरी होती क्या है। तो these things you should know, otherwise आप उसका उत्तर नहीं कर सकते। टी एल बी का मैं बता देता हूँ, ट्रांसलेशन लुक असाइड बफर होता है, ठीक है। यह कैश मेमोरी होती है जिसका प्रयोग होता है स्मृति स्थान तक पहुंचने के लिए समय को कम करता है। देखो जो कैशे मेमोरी होती है ना, उसका यूज़ क्या होता है? हाँ, कैशे मेमोरी का यूज़ होता है जो भी आपका डेटा अभी अभी आपने एंटर करा है, सपोज मैंने है ना अभी एक वीडियो फाइल खोली, तो उस वीडियो फाइल का पाथ है ना मेरे कैशे मेमोरी में चला जाएगा, ताकि दोबारा मैं उस वीडियो फाइल को अभी अभी खोलूँ ना वापस, तो तुरंत की तुरंत वो वीडियो फाइल खुल जाए, ओपन हो जाए फटाफट। आप देखोगे जब भी आप है ना कभी भी किसी फोल्डर में जाते, कभी मान लो किसी फोल्डर में बीस फोटो रखी है, तो कभी-कभी उस फोटो को लोड होने में टाइम लग जाता है, लेकिन एक बार लोड हो जाती है ना तो वो दोबारा उसको लोड होने में टाइम नहीं लगता। तो ये सब काम होता है कैशे मेमोरी का। कैशे मेमोरी क्या है ना, उसको अपने अंदर लोड कर लेती है चीज़ों को जो रिसेंटली बहुत ज़्यादा काम में आ रही है, फिर उसको फटाफट यूज़र को दिखा देती है। इससे क्या होता है, स्पीड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है सिस्टम की। तो जितनी ज़्यादा कैशे होती है, इसलिए आप देखोगे कि आजकल छः M B cache, six M B cache के लैपटॉप्स आते हैं, कभी एट एम बी का आ जाता है। तो ये सब क्या होता है, जितनी ज़्यादा कैशे मेमोरी होगी उतना ही ज़्यादा सिस्टम जब फास्ट होता जाएगा। तो कैशे मेमोरी सिस्टम को फास्ट करने के लिए काम में आती है कैशे मेमोरी। एक और आप याद रखना, कैशे मेमोरी जो एल वन कैशे होती है तीन प्रकार की होती है, L one, L two, L three, ठीक है, एल वन, एल टू और एल थ्री। तो ये तीनों प्रकार मैं आपको बता देता हूँ, मेरे नोट्स में मैंने लिखे हुए हैं कैशे मेमोरी, ठीक है। Cache memory chip based computer component होता है, ठीक है। ये डायनेमिक रैम मेमोरी होती है। डायनेमिक रैम जानते हो आप, डी रैम बोलते हैं उसको, ठीक है। अब इसके प्रकार मैं सीधा आपको बता देता हूँ, types of cache memory, L one cache, ठीक है। और ये क्या होती है, ये तो सीपीयू की चिप पे ही लगी होती है। एल वन कैशे तो hundred and one percent C P U की चिप पे ही लगाते हैं यूजुअली, ठीक है। उसके बाद आता है एल टू कैशे, ये सेकेंडरी कैशे होती है, इसमें थोड़ी कैपेसिटी ज़्यादा होती है। एल वन की कैपेसिटी सबसे कम होती है। देखो क्वेश्चन क्या पूछेगा, सबसे छोटी साइज की कैशे कौन सी होती है, तो आपको बताना है एल वन सबसे छोटी साइज की होती है, उससे बड़ी एल टू होती है और सबसे बड़ी एल थ्री होती है। और फिर पूछेगा सबसे फास्ट कौन सी होती है, तो सबसे फास्ट एल वन होती है, सबसे छोटी ही सबसे फास्ट होती है, फिर एल टू उससे धीरे होती है और ये एल थ्री इनसे दोनों से धीमी होती है, ठीक है। एल थ्री का बेसिक काम है एल वन और एल टू को सपोर्ट करना।
एल टू का मतलब होता है कि अगर हम चिप की जगह किसी और जगह उस कैशे को लगा दे, वो थोड़ी धीमा हो जाएगा, लेकिन उसके बीच में हम क्या करेंगे, एक बस, आपको पता है ना बस वायर्स लगाते हैं, तो कंप्यूटर जो हमारा प्रोसेसर है और कैशे मेमोरी है उसके बीच में अगर हम एक बस लगा दे, फास्टेस्ट बस, तो हम उसको आराम से कनेक्ट कर सकते हैं और स्पीड हाई मेंटेन रह सकती है। आप ये नोट्स पढ़ लेना, मैं इसको डाल दूंगा मेरे telegram channel पे, तो आप वहाँ से डायरेक्टली इसको पढ़ सकते हैं। मैं एक बार सारी सीरीज़ बना दूँ तो मैं अपने अच्छे से अपडेटेड नोट्स आपको शेयर कर दूंगा ताकि आप आराम से प्रिपेयर कर सको, ठीक है। तो ये तो मेरा हो गया कैशे के बारे में। अब ट्रांसलेशन लुक असाइड बफर जिसका आप क्वेश्चन आ ही गया तो मैं उसके बारे में बता देता हूँ। ये कैशे मेमोरी होती है, ठीक है। इसका काम होता है कि भाई जो यूज़र टाइम ले रहा है ना किसी भी चीज़ को सर्च करने में, उसका टाइम रिड्यूस कर दे, फटाफट चीज़ें सर्च हो सके, बस इसका ये काम होता है। और इसका एक और फीचर जो आपको पूछ सकते हैं कि जो ट्रांसलेशन लुक असाइड बफर होता है वो रीसेंट ट्रांसलेशन जो वर्चुअल मेमोरी होती है, ठीक है, वर्चुअल मेमोरी को फिजिकल मेमोरी में डाल देता है रीसेंट ट्रांसलेशन जितनी भी आई है। और इसका एक दूसरा नाम भी होता है एड्रेस ट्रांसलेशन कैसे। तो ये पूछ सकता है भाई एड्रेस ट्रांसलेशन कैसे किसको बोलते हैं, तो वो टीएलबी को बोलते हैं, ट्रांसलेशन लुक असाइड बफर। तो ये हमारे ये हमारा सिक्सटीन्थ क्वेश्चन कवर हो गया, ठीक है। अब मैं अपने सत्रहवें प्रश्न पे आता हूँ नीचे। डिजिटल सिग्नेचर, ये तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है भाई। डिजिटल सिग्नेचर होता है डेटा कम्युनिकेशन के लिए काम में आता है, ठीक है। अब हम अट्ठारहवें प्रश्न पे चलते हैं। डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा सिस्टम, तो भाई डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा सिस्टम का काम होता है केंद्रीकृत और विकेंद्रीकृत प्रसंस्करण दोनों का लाभ उठाने का प्रयास। मतलब यार जो सेंट्रलाइज और डिसेंट्रलाइज प्रोसेसिंग होती है ना, दोनों का फायदा एक जगह हमें कि, किस चीज़ के अंदर मिलता है, वो डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा प्रोसेसिंग के अंदर मिलता है, तो उसका ए उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी एक इजी प्रश्न था, कोई दिक्कत नहीं है, इसमें भी हो जाता। अब हम हमारे नाइनटीन प्रश्न पे आते हैं, उन्नीसवें प्रश्न पे। In a passenger reservation system which of the following is most critical. तो यार अगर आप कहीं पे मान लो मुझे एक सीट बुक करानी है, मुझे आ, कि, मुझे प्लेन से कहीं जाना है, मुझे सपोज बैंगलोर जाना है, मुझे एक सीट रिजर्व करानी है, तो आप किस चीज़ को सबसे बेस्ट मानेंगे? मान लो मैं किसी ऐप को चला रहा हूँ, तो क्या चीज़ देखते हैं आप कि मुझे रेस्पॉन्स कितनी जल्दी मिल रहा है। तो भाई किसी भी चीज़ में जहाँ हमें बहुत जल्दीबाजी होती है, जहाँ हमें फटाफट जो है कुछ कार्य करवाने होते हैं, तो वह रेस्पॉन्स टाइम बहुत ज़्यादा देखा जाता है। वहाँ जी you I matter नहीं करता, अगर वो ऐप गंदे तरीके से बना होगा तो दिक्कत नहीं है, लेकिन उसका रेस्पॉन्स टाइम अच्छा होना चाहिए। मान लो आप ऐप में क्लिक कर दिया और दो मिनट तक कुछ रेस्पॉन्स ही नहीं आ रहा, ब्लैंक हो जा रहा है ऐप, तो फिर कोई मतलब नहीं है उस ऐप का। तो उस जगह हम काम लेते हैं रिस्पॉन्स टाइम। तो रिस्पॉन्स टाइम एक पैरामीटर होता है जिससे हम चेक करते हैं कि कोई सिस्टम कितना अच्छा वर्क कर रहा है, आइदर वो एक सॉफ्टवेयर हो और कोई एप्लीकेशन हो, तो कितनी अच्छी वर्क कर रही है वो हम चेक करते हैं रिस्पॉन्स टाइम से, ठीक है, ये याद रखना।
अब मैं लास्ट क्वेश्चन पे आता हूँ आज के हमारे। तो file conversion is a part of, file conversion किसका हिस्सा होता है, तो आप बता सकते हैं? तो भाई फाइल कन्वर्जन हिस्सा होता है सिस्टम कटओवर। ये रट लेना यार, इसको समझने की जरूरत नहीं है, आप इसको सीधा सीधा रट लो कि फाइल कन्वर्जन सिस्टम कटओवर की, सिस्टम कटओवर का हिस्सा होता है, ठीक है। अब ये मैंने आज आपको 20 प्रश्न करा दिए, ये बहुत ही अच्छे लेवल के प्रश्न थे। इसको आप मतलब ये इजी लेवल नहीं था बिल्कुल भी, और आपको आप इजी की उम्मीद करना भी मत, इस बार पेपर हार्ड आएगा, काफ़ी हार्ड आएगा और इसी तरह के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। तो यार प्लीज़ इसको आप अच्छे से पढ़ो, और जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ मैं आप उम्मीद मतलब आप ये मान के चलिए कि मैं आपको बेस्ट से बेस्ट कंटेंट पढ़ाऊँगा, और ये पूरे यूट्यूब पे आपको कहीं नहीं मिलेगा ऐसी सीरीज़, ठीक है। क्योंकि मैं जहाँ से सबसे बेस्ट कंटेंट मुझे मिल रहा है ना, जो आपकी एग्ज़ाम्स के लिए सबसे बेस्ट है, चाहे राजस्थान के कंप्यूटर के एग्ज़ाम हो, चाहे राजस्थान की RVUNL की कितनी जि-, जितनी भी एग्ज़ाम्स है जिसमें कंप्यूटर से रिलेटेड पोर्शन आएगा सबके लिए, या फिर आप जीके के एग्ज़ाम, जीके के एग्ज़ाम दे रहे हो जिसमें कंप्यूटर का पोर्शन आएगा, सबके लिए ये, ये वीडियो रामबाण है। वहाँ पे आपको इतने टर्म्स मैंने आपको जितने बताए ना, आप बुक से, आप बुक से पढ़ लो या तो आप किसी भी यूट्यूब पे जाओ चैनल पे, आपको इतने टर्म्स इतने कम समय में नहीं पता चलेंगे। तो आपको सबसे पहले पता चलना चाहिए कि ये जो एग्ज़ाम है ना, इसमें आपको शब्दों का खेल है, शब्द ज़्यादा से ज़्यादा पता होने चाहिए, क्योंकि वहाँ पे ऐसे ऐसे शब्द पूछ लेंगे आपको पता ही नहीं होगा। वहाँ ऐसे नहीं पूछेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम कौन-कौन से होते हैं, लाइनक्स क्या होता है, विंडोज़ क्या होता है, ये सब नहीं पूछने वाले। वो पूछेंगे कि सिस्टम, यही सिस्टम कटोर क्या होता है, और वहाँ पे फिर दे देंगे सिस्टम कटोर के ऑप्शंस, फिर आपको पता होना चाहिए भाई सिस्टम कटोर ये होता है, ठीक है। तो ये स-, मेरा ये अ, कहने का तात्पर्य यही है कि आप प्रिपरेशन जब भी करो किसी भी टॉपिक की, तो उसके ज़्यादा से ज़्यादा शब्दों को कवर करने की कोशिश करो, ताकि आपको परीक्षा में स-, समस्या ना हो, ठीक है। तो यार इस वीडियो का, अ, लास्ट तक देखो। मैं जो वीडियो बना रहा हूँ यार, लोग दो-दो मिनट देख के छोड़ देते हैं, फिर मेहनत करने की इच्छा भी नहीं होती मेरी भी। मैं बहुत टाइम निकाल के आपका, मेरा बहुत हेक्टिक शेड्यूल रहता है, सात आठ घंटे ऑफिस का काम रहता है, उसके बाद आपके लिए वीडियो बनाता हूँ, और फिर भी आप जो है उसको देखते नहीं पूरा, फिर मतलब मोटिवेशन नहीं रहता कुछ बनाने का। तो इसका कैसा रेस्पॉन्स आता है उसके बाद ही मैं अगली सीरीज़ देखूंगा। इसका अगर रेस्पॉन्स अच्छा नहीं होगा तो शायद मैं सीरीज़ कंटिन्यू नहीं करूँगा। तो आप इसी तरह मेरे वीडियोज़ देखते रहिए और सपोर्ट कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।